हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इस प्रतिरक्षण टीका करन पर धान कैंदरत करना चाहिए और उन्होंने केंदर सरकार से राजयों को अधिकाधिक तीके उपलप्ट कराने की अपील की है इसके साथ ही गैलोत ने राजय कि जनता से स्वास संबंदी नीयमों का पालन करने की अपील करते हुए आगा किया कि अगर सतरक्ता नहीं बढ़ती तो सरकार को सक्त फैसले लेने ही पड़ेंगे गैलोद ने ट्वीट किया देश में कोरोना की मामले तेजी से बढ़ रहे हैं विशेशग्यों की राय है कि भारत सरकार को जादा से जादा टीका करन पर फोकस करना चाहिए अधिक से अधिक टीका करन से ही जनता कोरोना से सुरक्षित हो सकेगी टीका करन में आयू वर्ग की सीमा हटा कर सभी को टीका लगाना चाहिए गैलोत के अनुसार पैंगलोरो के डॉक्तर देवी शेटी की ये राय उचित लगती है कि 24 से 45 वर्ष आयूवर के लोगों का भी शीक्र टीका करन करना चाहिए क्योंकि ये लोग अपने काम से घरों से बाहर रहते हैं और सुपर स्प्रेडर बन सकते हैं गैलोत ने कहा कि भारत के पास बड़ी संख्या में टीका उत्पादन की शम्ता भी उपलब्द है जिसका इस्तमाल होना चाहिए मुख्यमंत्रे ने लिखा मैं भारत सरकार से अपील करता हूँ कि राज्यों को अधिक से अधिक संख्या में टीके उपलब्द करवाए संख्या 602 पर पहुच गई गद 11 दिनों में ही कोरोना के नए मामलों की संख्या करीब 3 गुना बढ़ गई है उन्होंने कहा अगर अभी भी लापरवाही बढ़ती गई तो स्तिती बिगड सकती है इसलिए मास लगाएं, हाँ धोएं एवं सामाजिक दूरी का अनुपालन करें लोगों को आगहा करते हुए मुख्य मंत्री ने कहा कि यदि आमजुन ने पूर्व की तरह सतर्कता नहीं पड़ती तो सरकार को सकत फैसले लेने ही पड़ेंगे प्रदेश सरकार कठोर फैसले की बजाए आमजुन के सयोग से कोरोना वारेस की महमारी को नियंतरित करना चाहती है जागरुक टीवी की खास रपॉर्ट